हेलो गाइस, तो आज के इस वीडियो में एक मोटर के डायरेक्शन को लेकर गाइस बहुत ही कंफ्यूजन रहता है कि कौन सा मोटर जो है वो किस साइड किस साइड चलता है, तो किसी दूसरे में लग जाए या फिर या फिर propeller दूसरे में लग जाए तो ये बहुत ही डेंजरस होता है, जो कि रनिंग के टाइम खुल करके और propeller से हमें हमें नुकसान हो जाता है गाइस। तो आज आज इसी प्रॉब्लम को लेकर के बहुत ही ईजिली और शॉर्ट शॉर्ट ट्रिक है कि आप जब भी मोटर को इंस्टॉल करिएगा Drone में तो उसी टाइम चेक कर लीजिए कि ये किस डायरेक्शन में चलने वाला है या फिर ये किस डायरेक्शन में चलने वाला है। जो भी भाई लोग Drone बनाते हैं तो उसमें कलर के लिए डायरेक्शन दे दिया रहता है कि ये वाला मान लीजिए व्हाइट कलर का कैप है तो वो किस डायरेक्शन में चलेगा और फिर ये ब्लैक वाला डायरेक्ट ब्लैक वाला कैप है तो किस डायरेक्शन में चलेगा। यदि ये कैप इस इधर से उधर हो जाता है तो फिर कंफ्यूजन थोड़ा सा हो जाता है। तो इसी प्रॉब्लम को आज के वीडियो में बताएंगे कि आप बहुत ही आसानी से इस मोटर की मोटर को आप जान सकते हैं कि क्लॉकवाइज रोटेट करने वाला है या दो मोटर सेम डायरेक्शन में चलता है और फिर दो मोटर सेम डायरेक्शन में चलता है। जैसे कि इसमें कलर के कलर वाइज भी इसमें मोटर लगा दिए हैं। तो यहाँ से जो जो फ्लाइट कंट्रोलर होता है तो फ्लाइट कंट्रोलर का जो भी डायरेक्शन रहता है एक, तो उसके डायरेक्शन से जस्ट लेफ्ट साइड से वन टू थ्री फोर चालू होता है गाइस। तो वन और थ्री का Rotation सेम होता है और फिर टू और फोर का Rotation सेम होता है। तो इसका Rotation जानने के लिए सबसे पहले इसके कैप को निकाल लेंगे गाइस, ठीक है। कैप को मोटर से निकालने के बाद इसके ऊपर में कैप रख लेना है इस प्रकार से। कैप रखने के बाद में counter counter wise counter clockwise या क्लॉकवाइज हमें इसको रोटेट करना है। तो अभी देख सकते हैं काउंटर क्लॉकवाइज है, तो काउंटर क्लॉकवाइज रोटेट करने पे ये मेरा जो नट ऊपर में है वैसे वैसे नट मेरा कसता चलाएगा। मेरा काउंटर क्लॉकवाइज यानी कि काउंटर क्लॉकवाइज ये मोटर मेरा नहीं है। फिर अब क्लॉकवाइज इसको मूव करेंगे गाइस, तो आप देख सकते हैं नट ऑटोमेटिक टाइट हो गया गाइस। तो इससे हमें ये जान लेना है कि जिस साइड से इस मोटर को रोटेट करेंगे और ये मेरा कैप टाइट हो जाएगा तो समझिए कि उस मोटर का Rotation उसी उसी तरह है, यानी कि मेरा इस मोटर का Rotation क्लॉकवाइज direction वाला है। इसको भी देख लेते हैं, इसके ऊपर में कैप रख लिए तो काउंटर क्लॉकवाइज इसको क्लॉकवाइज इसको देख सकते हैं कि मूव करने पे इसका कैप इसमें टाइट नहीं हो रहा है। इसके बाद जैसे हम काउंटर क्लॉकवाइज रोटेट करने लगे मेरा नट इस इस मोटर में ऑटोमेटिक कसता चला आया। तो इस प्रकार से आप जान सकते हैं कि ये वाला जो मोटर था मेरा, ये मोटर है मेरा काउंटर क्लॉकवाइज और ये मोटर का डायरेक्शन है क्लॉकवाइज। तो इस प्रकार से इस प्रकार से हम जान सकते हैं कि काउंटर क्लॉकवाइज है या क्लॉकवाइज इसका डायरेक्शन है। तो हम इस मोटर को पहले क्लॉकवाइज रोटेट किए तो ये मेरा कैप नहीं नीचे आ रहा है। फिर काउंटर क्लॉकवाइज इसको रोटेट किए तो आप देख सकते हैं ये कैप इसमें मेरा बैठ गया। और फिर इस प्रकार से काउंटर क्लॉकवाइज ये है क्लॉकवाइज। तो आप देख सकते हैं ये वाला काउंटर क्लॉकवाइज, फिर क्लॉकवाइज, फिर काउंटर क्लॉकवाइज, फिर क्लॉकवाइज। तो इस प्रकार से हमें इस मोटर का डायरेक्शन आप पता कर सकते हैं। ये वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो गाइस मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। So thank you for watching.